हेलो फ्रेंड्स, jayshri stitching में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, blouse ki cutting हम भले सही से कर लेते हैं, अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन ब्लाउज की सिलाई करते वक्त हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। तो वो कौन-कौन सी बातें हैं वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम अपना ये कटोरी ले लेते हैं। तो कटोरी को हम देखिए इस तरह से दोनों कटोरियाँ ले लेंगे इस प्रकार से और आमने सामने इस प्रकार से रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए मैंने प्लेन कपड़ा लिया है और अगर आप भी प्लेन कपड़े में katori blouse बनाते तो इस प्रकार से चौक से निशान ज़रूर लगाए ताकि आपको इसमें टक्स लगाने हैं तो वो आप बराबर से लगा लेंगे, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि प्लेन कपड़ा होने से एक ही साइड के टक्स लग जाते हैं कटोरी में, इसलिए ये अच्छा तरीका है। तो देखिए यहाँ पर हमने ये एक कटोरी ली है, अब इसमें हम टक्स लगाएंगे। तो कभी-कभी किसी कटोरी में क्या हो, होता है कि टक्स जो है वो तिरछा हो जाता है, तो उसको हम सीधा कैसे लगाएंगे, सीधा टक्स कैसे आता है हमारा, देखिए इस प्रकार से कटोरी को लेंगे और इस प्रकार से सेंटर पर यहाँ निशान लगा लेंगे और देखिए या फिर इसमें एक कट भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ कट भी लगा देती हूँ और निशान भी लगा लेती हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से कटोरी को लेंगे और यहाँ पर देखिए इस तरह से हम टेप को रखेंगे और सीधा रखेंगे। देखिए इस प्रकार से, इस प्रकार से रखेंगे इसको सीधा और यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से ये हमने सीधी लाइन ड्रॉ कर ली है। अब यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं ऊपर के साइड यहाँ पे एक इंच तक का कपड़ा छूटा हुआ है। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, देखिए इस प्रकार से, तो इतना कपड़ा जो है यहाँ पे छूटा हुआ रहना चाहिए। तो देखिए इस प्रकार से ये हमारा यहाँ पे एक इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पे छूट गया है। तो इस तरह से हमारी जो ये सीधी लाइन यहाँ पे हमने खींच दी है। अब देखिए कटोरी को हम इस प्रकार से पकड़ेंगे और यहाँ पर हम अब टक्स के लिए मार्किंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमारा ये बराबर सेंटर में है। देखिए ये जो हमने लाइन खींची थी इसी लाइन पे हमारा ये टक्स आ रहा है। तो यहाँ पर हम टक्स की चौड़ाई लेंगे। टक्स की चौड़ाई मैं यहाँ पे ले रही हूँ पौने दो इंच। देखिए इस प्रकार से पौने दो इंच यहाँ पर लेंगे। अगर कम साइज है तो आप डेढ़ इंच भी ले सकते हैं, मैं यहाँ पौने दो इंच रख रही हूँ। टक्स की लंबाई मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन इंच। तो तीन इंच पर इस तरह से मार्किंग कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम टक्स लगा लेते हैं। टक्स लगाने से पहले देखिए यहाँ पर हम इसको अच्छे से इस तरह से कटोरी को बराबर मिलाएंगे और देखिए ऊपर के साइड आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो इस तरह से दिखेगा। देखिए ये इस प्रकार से आएगी आपकी कटोरी और ये ऊपर के साइड इस तरह से कपड़ा यहाँ पे बचा रहेगा एक इंच का। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं आपको बता देती हूँ, इतना है ये कपड़ा यहाँ पे एक्स्ट्रा। और यहाँ पर अब हम टक्स लगा लेते हैं।
तो देखिए इस प्रकार से यहाँ पे मैंने ये टक्स लगाया है, टक्स में सिलाई डाल दी है। अब देखिए यहाँ पर हमारी जो कटोरी है इसमें नोक नज़र नहीं आ रहा है ज़्यादा, नहीं तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से नोक आ जाता है। तो ये मैंने कैसे किया देखिए, ये जो मैंने टक्स यहाँ पे डाला है, यहाँ पर टक्स को मैंने इस तरह से कर्व शेप देते हुए यहाँ पे टक्स में सिलाई डाली है। तो फ्रेंड्स ये मैंने किस तरह से टक्स में सिलाई लगाई है वो मैं आपको इस दूसरी वाली कटोरी में बता देती हूँ। देखिए इस प्रकार से हम निशान लगा लेते हैं चौड़ाई और लंबाई का टक्स के, और इस प्रकार से देखिए नीचे से हमें इस तरह से कर्व शेप में सिलाई लगाते आना है। तो देखिए इस प्रकार से जो मैंने ड्रॉ किया है यहाँ पे इस तरह से कर्व शेप दिया है टक्स में, तो इसी निशान के ऊपर से हमें सिलाई डालनी है। तो देखिए इस प्रकार से हमने डबल सिलाई यहाँ पे डाल दी है तो ये पक्का हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ये जो नोक है कटोरी का वो बिल्कुल भी निकलेगा नहीं। तो ये एक अच्छी ट्रिक है फ्रेंड्स, जो अगर हम इस तरह से यहाँ पे टक्स लगाते हैं कटोरी में तो कटोरी में नोक निकलने की जो समस्या है वो बिल्कुल भी नहीं आती है। तो देखिए इस प्रकार से हमने ये दोनों कटोरी यहाँ पे रेडी कर ली है। अब हम एक कटोरी लेंगे और इस प्रकार से देखिए साइड वाला क्रॉस पट्टी लेंगे, इस प्रकार से रखेंगे। अब देखिए नीचे की तरफ से कटोरी जो है वो इस तरह से बड़ी हुई है। अब बात करते हैं कि ये जो कटोरी है वो यहाँ से नीचे की तरफ से कितनी बड़ी होनी चाहिए, कितनी बड़ी हुई रहनी चाहिए। तो देखिए इस तरह से मैं आपको बता देती हूँ। तो ये एक इंच तक जो है कटोरी बड़ी होनी चाहिए साइड वाले क्रॉस पट्टी से, तभी जो है कटोरी और साइड वाला जो क्रॉस पट्टी है वो बराबर से आ जाता है, बराबर फिक्स होता है। और अगर आप सोच रहे होंगे कि इस तरह से आप यहाँ पे कटिंग करके कटोरी को फिक्स करेंगे तो बराबर आ जाएगा, तो वो बहुत ही गलत तरीका है। आपकी कटोरी जो है वो छोटी हो जाएगी और फिक्स भी नहीं बैठेगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से कटोरी जो है एक इंच या एक्स्ट्रा होना चाहिए नीचे से। तो देखिए इस प्रकार से हम साइड वाला क्रॉस पट्टी यहाँ पर रखेंगे और इस तरह से सबसे पहले आप चेक कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर देखिए नापने के बाद इस प्रकार से जो है हाफ इंच का जो हमारा जो कटोरी है इस प्रकार से एक्स्ट्रा आना चाहिए। तो इस प्रकार से एक्स्ट्रा अगर आता है कटोरी तो ये बराबर यहाँ पे फिक्स बैठ जाएगा। तो इस तरह से ये एक्स्ट्रा होना चाहिए। अब देखिए मैं आपको ये क्रॉस पट्टी इस तरह से सीधा करके दिखाती हूँ। देखिए इस प्रकार से। तो देखिए इस प्रकार से सीधा करने के बाद अगर हम देखते हैं तो ये दोनों पार्ट्स जो है बराबर फिनिशिंग के साथ यहाँ पे अटैच हो जाते हैं। तो अब हम इसमें एक सिलाई लगा लेते हैं। तो इस प्रकार से बराबर मिला के रखेंगे कटोरी और साइड वाला पार्ट और इस तरह से सिलाई लगा देंगे। और मैं यहाँ पे डबल सिलाई लगा रही हूँ, इससे ये अच्छे से मजबूत हो जाएगा और धागा यहाँ पे निकलेगा नहीं। तो देखिए अब इसको हम नाखून से क्रीच कर लेते हैं। नाखून से क्रीच करने पर यहाँ पर एक अच्छी सी फिनिशिंग आ जाती है। देखिए इस प्रकार से। तो ये हमने यहाँ पे अभी एक कटोरी अटैच कर ली है। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है देखिए इसको इस तरह से कट कर लेंगे। तो ये हमारा कटोरी और साइड वाला क्रॉस पट्टी देखिए कितना फिनिशिंग के साथ हमने यहाँ पे अटैच कर लिया है। अब ये जो एक्स्ट्रा धागे हैं इनको भी कट कर लेते हैं इस प्रकार से। अब इसके बाद देखिए दूसरा वाला कटोरी और क्रॉस पट्टी लेते हैं और उसको भी हम यहाँ पे अटैच कर लेते हैं। तो इस प्रकार से देखिए मैंने ये दूसरा वाला कटोरी और साइड वाला क्रॉस पट्टी ले लिया है और इसको भी इस तरह से रखेंगे बिछा के और कटोरी को इस तरह से पलटेंगे और कटोरी को हम इस तरह से ऊपर के साइड रख रहे हैं। अब यहाँ से हाफ इंच की दूरी से सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों पार्ट्स में से आपको कोई भी पार्ट जो है खींचना नहीं है और अच्छे से यहाँ पे हल्के हाथ से सिलाई लगा लेना है। दोनों पार्ट्स में से कोई आप एक पार्ट खींचते हैं तो वहाँ पे फिनिशिंग बिल्कुल भी नहीं आएगी। देखिए इस प्रकार से हमारा ये दूसरा वाला पार्ट भी रेडी हो गया है। इस प्रकार से मैं ये दोनों पार्ट्स जो है मैंने रेडी कर लिए हैं। अब इसमें से एक पार्ट हम साइड में रख लेते हैं। अब एक पार्ट लेंगे और इसके बाद देखिए पीछे का पल्ला लेंगे और ये पीछे का पल्ला जो है मैंने पहले ही रेडी कर लिया था। अब देखिए इसके बाद हमें क्या करना है, ये पल्ला जो है पीछे का इसको इस तरह से रखना है और इसके ऊपर जो है सामने का ये हमारा जो कटोरी वाला हिस्सा है इसको इस तरह से रखना है। अब इसके बाद देखिए हमें चेक कर लेना है कि हमने जो बेल्ट की कटिंग की है उसकी जो चौड़ाई है वो यहाँ पे बराबर आएगी कि नहीं, और जो हमने जिस चौड़ाई का हमने बेल्ट कटिंग किया है उतना यहाँ पे ये फिक्स होगा कि नहीं, उसको भी हमें चेक कर लेना है। तो यहाँ पर बेल्ट की चौड़ाई जो है वो तीन इंच आएगी। तो देखिए इस प्रकार से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेके यहाँ पे इस तरह से टेप को रखेंगे क्योंकि हाफ इंच यहाँ मार्जिन में दबेगा। तो यहाँ पर देखिए सवा तीन इंच यहाँ पे चौड़ाई आ रही है और यहाँ पे दो पॉइंट एक्स्ट्रा आ रहा है और हमारे बेल्ट की चौड़ाई तीन इंच है तो यहाँ सवा तीन इंच आ रहा है। तो ये दो पॉइंट अगर एक्स्ट्रा यहाँ पे आ रहा है तो यहाँ पे घबराने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि देखिए दो पॉइंट का हमें बेल्ट जो है वो यहाँ पे कम ही लेना है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पर साइड में भी हम चेक कर लेंगे साइड वाले हिस्से में। तो यहाँ पर देखिए ये बराबर तीन इंच आ रहा है, तो यहाँ भी हमें दो पॉइंट एक्स्ट्रा बढ़ा के ही लेना है। तो दो पॉइंट हम यहाँ ऊपर के साइड जो हमारा कटोरी वाला पल्ला है उसमें दो पॉइंट हम कम कर लेंगे। यहाँ से देखिए इस तरह से इस साइड से हम दो पॉइंट का कपड़ा जो है कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा सामने का जो पल्ला है वो पीछे के पल्ले से दो पॉइंट कम ही रखेंगे। मैं हमेशा दो पॉइंट कम ही रखती हूँ। तो इस प्रकार से मैं यहाँ पे देखिए एक लाइन खींच देती हूँ और दो पॉइंट का जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको कट कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए इसको अब हम साइड में रख लेते हैं। तो ये जो यहाँ पे मैंने लाइन खींची है ये मैंने तिरछी लाइन खींची है।
और ये वाला कटोरी की साइड जो है हम कोई भी कपड़ा कट नहीं करेंगे, हमें जो भी कपड़ा कट करना है वो साइड से करना है। अब इसके बाद हम दोनों कटोरी वाले जो पार्ट्स है सामने के, इसको हम इस तरह से एक के ऊपर एक रखेंगे और जो हमने निशान लगाया देखिए इस प्रकार से इसको तिरछा दो पॉइंट का कपड़ा जो है उसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल दो पॉइंट का ही कपड़ा कट किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ज़्यादा कपड़ा कट ना करें, दो पॉइंट से ज़्यादा बिल्कुल भी कट ना करें। अगर आप ज़्यादा कपड़ा कट कर लेते हैं तो आपका सामने का पल्ला जो है पीछे के पल्ले से बहुत छोटा हो जाएगा और वो फिनिशिंग से अच्छे से बैठेगा भी नहीं। अब देखिए यहाँ पर मैंने ये बेल्ट ले लिया है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको लग रहा होगा कि ये बेल्ट की जो चौड़ाई है वो बहुत ज़्यादा है, तो ये ऐसा नहीं है। देखिए इस ब्लाउज़ की जो लंबाई है उसी के हिसाब से मैंने ये बेल्ट की कटिंग की है। तो यहाँ पर देखिए बेल्ट के इस साइड मैंने हाफ इंच का मार्जिन दिया है हुकाई पट्टी के लिए, क्योंकि देखिए जब हम कटोरी की कटिंग करते हैं तो उसमें भी हाफ इंच का मार्जिन दे देते हैं और नीचे की साइड भी यहाँ मैंने हाफ इंच का ही मार्जिन दिया है। एक इंच का मार्जिन बहुत से लोग देते हैं लेकिन मैं नहीं देती हूँ, मैं सिर्फ हाफ इंच का ही मार्जिन यहाँ पे देती हूँ बेल्ट में, तो भी हमारा ये जो सामने का और पीछे का पल्ला जो है बराबर आ जाता है। तो फ्रेंड्स आप भी इस चीज़ को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपका ब्लाउज कैसे बना है। तो देखिए अब इसके बाद हम बेल्ट को अटैच कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए मैं एक बेल्ट जो है इसको साइड में रख लेती हूँ और ये जो हमने बेल्ट लिया है इसको इस तरह से कटोरी के ऊपर इस तरह से रखेंगे, देखिए बराबर मिलाते हुए। और यहाँ पर अब हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो ये हाफ इंच की दूरी से हम सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ पर ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, हमारे जो बिगिनर्स होते हैं वो क्या गलती करते हैं, देखिए ये जो कटोरी का टक्स है इसको किसी भी तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा देते हैं। तो इस प्रकार से किसी भी तरफ फोल्ड करना नहीं है। इससे क्या होता है कि कटोरी की जो फिटिंग है वो सही से नहीं आती है और ये टक्स जो है बराबर से सीधा नहीं रहता है। इस टक्स का मुंह जो है क्रॉस पट्टी की तरफ रखना है, साइड वाला जो क्रॉस पट्टी है कटोरी के साइड में जो लगता है देखिए इसका मुंह इस तरफ रखना है। तो दोनों साइड हमें इसी प्रकार से टक्स को फोल्ड करके इस तरह से सिलाई लगानी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने दबाव के लिए एक सिलाई ऊपर से और लगा दी है। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमने यहाँ पे कटोरी और बेल्ट को अच्छे से यहाँ पे अटैच कर लिया है। अब इतना काम होने के बाद हमें क्या करना है, देखिए पीछे का पल्ला लेना है और उसके ऊपर इसको रखना है इस तरह से और इसको पलट देते हैं। अब देखिए ये शोल्डर से शोल्डर अच्छे से मिला के रखेंगे और नीचे की तरफ देखिए ये कितना एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये पौन इंच लगभग एक्स्ट्रा कपड़ा है। तो यहाँ पर हमें सिर्फ हाफ इंच यहाँ पे कपड़ा रखना है और बाकी का कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से ये दो पॉइंट का जो कपड़ा है वो एक्स्ट्रा आ रहा है, तो इसको हम कट करेंगे। तो उसके लिए हमें देखिए दूसरे वाले पार्ट में भी बेल्ट को अटैच कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से इसको रखेंगे और ऊपर से बेल्ट को रखेंगे और इस तरह से सिलाई लगा लेंगे।
तो नीचे भी देखिए टक्स को इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे ऊपर से एक और सिलाई लगाएंगे दबाव के लिए। तो इस प्रकार से हमारा ये दूसरा वाला पार्ट भी रेडी हो गया। अब हम देखिए जो हमने यहाँ पे निशान लगाया था, एक्स्ट्रा कपड़ा है सामने के पल्ले में, तो उसको कट कर लेंगे। तो दोनों पल्लों को इस तरह से अच्छे से बिछा के रखेंगे बराबर से, इस प्रकार से। कहीं पर भी जो है कपड़ा एक्स्ट्रा कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो उसको बराबर से मिला के रखेंगे और इस तरह से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको कट कर लिया है। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे कमर पट्टी अटैच करनी है। तो कमर पट्टी लेंगे और यहाँ पे अटैच कर लेंगे बेल्ट में। और ये देखिए मैंने यहाँ पे कमर पट्टी ले ली है। ये जो कमर पट्टी है मैंने दूसरे कपड़े की ले ली है। यहाँ पे कपड़ा कम था तो मैंने थोड़ा सा डिफरेंट कलर यहाँ पे मेरे पास है और मैचिंग का नहीं था तो मैंने यही ले लिया है। इस प्रकार से हाफ इंच की दूरी से सिलाई लगाएंगे और ऊपर से इस तरह से पट्टी पलट के दबाव के लिए एक सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा दी है और, और साइड से भी इस तरह से थोड़ा थोड़ा कपड़ा फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आप जब भी कमर में पट्टी अटैच करेंगे तो इस प्रकार से एक्स्ट्रा ही लेंगे, कम नहीं लेंगे, नहीं तो वो कम पड़ जाती है। एक्स्ट्रा लेते हैं तो ये हम आसानी से पट्टी को है लगा सकते हैं, कहीं पर भी खींच खाँच नहीं करना है। तो इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे दोनों कमर पट्टी यहाँ पे लगा दी है दोनों साइड में। अब यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हमने ये दोनों पल्ला रेडी कर लिया है। अब इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेंगे, जो भी पट्टियाँ एक्स्ट्रा है उसको। अब यहाँ पर हम हुक पट्टी लगाएंगे। तो हुक पट्टी मैं यहाँ पे ले रही हूँ, देखिए इसकी चौड़ाई दो इंच है। तो फ्रेंड्स देखिए हुक पट्टी की जो चौड़ाई है वो दो इंच ही रखें, डेढ़ इंच भी रख सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा दो इंच की ही रखती हूँ। दो इंच चौड़ाई रखने से यहाँ पे अच्छे से हुक पट्टी बन जाती है। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक सिलाई लगा दी है और इस तरह से मैंने उल्टी साइड पट्टी को पलट दिया है। अब इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस प्रकार से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा देंगे और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है पट्टी का उसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी हुक पट्टी देखिए इस तरह से हमने लगा ली है। अब इसके बाद हम आई पट्टी लगाएंगे। तो आई पट्टी लगाने के लिए मैंने देखिए तीन इंच चौड़ाई की पट्टी ली है, इस प्रकार से देखिए। फ्रेंड्स आई पट्टी बनाने के लिए आप हमेशा तीन इंच चौड़ाई की पट्टी ही लेंगे और अगर उससे कम लेते हैं, ढाई इंच की भी लेते तो भी चल जाएगा, ढाई इंच से कम ना ले। तो इस प्रकार से देखिए हम आई पट्टी यहाँ पे अटैच कर लेते हैं।
इस तरह से पलटेंगे और एक थोड़ा थोड़ा कपड़ा यहाँ पे दबा के एक सिलाई लगा देंगे। अब इस पट्टी को हम सीधी साइड इस तरह से पलटेंगे और जो मार्जिन वाला हिस्सा है उसके ऊपर रखेंगे और यहाँ ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे। अब साइड से हम हाफ इंच की दूरी से एक सिलाई और लगाएंगे। हमें यहाँ पे आई लगाने होते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके यहाँ पे आई पट्टी जो है रेडी कर ली है। अब दोनों पल्ला देखिए हमारा इस तरह से हमने रेडी कर लिया है। तो फ्रेंड्स देखिए यही कुछ बातें होती है जो हम katori blouse की जब stitching करते हैं तो उसको हमें ध्यान में रखते हुए katori blouse की सिलाई करनी होती है, उससे हमारे ब्लाउज में फिनिशिंग आती है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैं अभी पूरी फिटिंग नहीं कर रही हूँ। katori blouse का फुल stitching का वीडियो मैंने पहले ही शेयर किया हुआ है, तो वो आपको मेरे चैनल में मिल जाएगा या फिर मैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं। उसी प्रकार से फ्रेंड्स गले में piping किस प्रकार से की जाती है फिनिशिंग के साथ, उसका भी वीडियो मैंने शेयर किया हुआ है, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो उसमें आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पर मेरे नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.